हेलो गाइज नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे रूसी के बारे में यानि के डेंडराप के बारे में रूसी बालों के लिए दुस्मन जैसा काम करती है क्योंकि इसमें ना सिर्प बाल जटते हैं बलकि बालों का आकर्शन भी खो जाता है असल में रूसी सीर या बालों म जीर की ताउचा पर पॉब्लिक जैसी ताउचा बनने लगती है इसे चुटकारा पाने के लिए हम कुछ घरेवलों टिप्स बताएं कि जिसका मदद से आप अपने रूशी यानि डेंडर को बहुत ही कम दिनों का अंदर यानि 5-6 दिन का अंदर हमेशा के लिए खतम कर सकते ह है आई जानते हैं कौन्से टिप्स अपनाने से आपका रूशी हनपेसर के लिए खतम हो जाएगा दोस्तों अभी तक मैं चैनल सब्सक्राइब नहीं कि हैं तो मैं चैनल कर सब्सक्राइब जरूर कर लेकर कि ऐसा ही वीडियो हम आप तक लाते हैं जिसका किसी प्रकार का सब्छाइब को दोने के निमी गता देंडियों के शाएं रहा है यह पत्ति शेर होने पर नीम के पतियों को पानीं में डालकर भख लेह हैं इस पर ने तक सीर पर लगा कर रखे बाद में पानी से सीर को धोले नीम का पत्य को उबालने के बाद बचे हुए पानी को बचा कर रखे रख ले इस पानी के इस्तेमाल आप सेमभू के बाद सीर को धोने के लिए कर सकते हैं ऐसा करने से आपका डेंडर एक दिन ही खतम हो जाएगा और आपका डेंटर हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा टिप्स नमर टू दाही पुराने और खटे दाही को अपने सीर पर लगाए कम से कम 10 मिनट तक लगा कर रखे बहतर होगा कि कम से कम 30 मिनट तक लगा कर रखे बाद में सीर को पानी से धोले दाही असल में लैक्टोज और पॉ समस्थे का मुख्य काना बालुक नीचे का ड्राइए स्कीन होती है दही एसकेल्प को इतना पोशन देती है कि ड्राइए स्कीन के समस्थे लगबाग खतम हो जाती है यह बहुत ही प्रवासाली टिप्स है दोस्ते इसको लगाए और आपने डेंटर एक से दो दिन में हमेश में निम्बू का रस्त मिला ले इस मिशना को अच्छे से बालों में के जड़ों में लागा ले 10 मिनट या पुरी रात लागा कर रखे और सुबह किसी माइल्ड सेंपूर से बालों को अच्छी तरस दोले नारीयल का तेल में लौरिक एसिट पाया जाता है यह एसिट बालो को सहारे एसकेल्प के नीचे जाकर बालों के जड़ों तक पोशन देता है इसके अलावा निम्बू एसकेल्प को प्येच लेवल को मोटे मेंटेन करने में मदद करता है निम्बू के इस्तमाल से एसकेल्प पर जमा एक्स्ट्रा सीबम भी हटाया जा सकता है यह बहुत ही प्रवाब साली है दोस्तों इसको उपयोग चरूर करें आपका डेंटर एक दिन भी खतम हो जाएगा टिप्स नमर फूर्थ बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा का उपयोग सीर को सबसे पहले अच्छे तरह से धोले इसके बाद एक चमच बेकिंग सोडा का पूरे सीर पर अच एक मिनट के लिए उसके बाद अपने सीर को अच्छे से धोले यह बहुत ही प्रववसाल है आपका डेंटर खतम हो जाएगा दोस्तों मेरे चनल को सब्सक्राइब जरूर करके ऐसा ही वीडियो हम आप तक लाते हैं थैंक्स फर्म वाचिंग